नमस्कार, बिहार तक में आपका स्वागत है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार एक प्रतिनिधि मंडल के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से 23 अगस्त को सुबह 11 बजे मिलेंगे। विषय है जातीय जनगणना कराना। हमारे साथ बिहार के धाकड़ नेता जो कि अभी किसी पार्टी में नहीं है, उम्मीद है कि निष्पक्ष तरीके से बोलेंगे, रामेश्वर चौरसिया। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि ये बताइए कि जो प्रतिनिधि मंडल जा रहा है मिलने के लिए प्रधानमंत्री से, आपको क्या लगता है कि इसके पीछे एक तो जातीय जनगणना कराना की मांग करना है, हालांकि संसद में कानून भी पास हुआ है जिसमें आप जातीय सर्वेक्षण करा सकते हैं, मुझे लगता है।
देखिए, मिलने का मुझे लगता है दो ही मकसद है। ये मामला कोई आज से नहीं चल रहा है। 2010 में अंबुमणि रामदास जो हुआ करते थे तमिलनाडु के, 140 सांसदों का सिग्नेचर भी कराया था उन्होंने। मामला जोरदार तरीके से उठा था जब पी चिदम्बरम जी वहाँ मंत्री थे, गृह मंत्री, और प्रणब मुखर्जी जी भी बोले थे, सहमति भी, भाजपा भी तैयार थी, सभी पार्टियां तैयार थी। लेकिन दिक्कत इसमें क्या है, देखिए, जब संविधान कानून बना, अपना देश का संविधान बना, तो यहाँ कहीं प्रावधान नहीं है कि जातीय जनगणना कराया जाए। तो इसके लिए सभी पार्टियों को मिलकर पहले तो कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करना पड़ेगा, पहली बात। जिसके कारण ऐसा नहीं कि बीजेपी में मांग नहीं हो रही थी, बीजेपी नहीं हुआ नहीं था, सहमति बनी थी, लेकिन ये चेंज हो नहीं पाया।
लेकिन 2011 में तो हुआ था ना,
तो कराने की कोशिश की गई थी कि मार्च तक करा देंगे, और कराया भी अगर तो वो पब्लिश नहीं किया, नहीं किया, कराया तो पब्लिश नहीं किया।
नहीं किया। मैं हम लोग तो यही जानते हैं कि
उसमें टेक्निकल डिफिकल्टीज क्या है, जो मुझे थोड़ी जानकारी है, एक बार मैं एक रिपोर्ट पढ़ रहा था चिदम्बरम जी का, कि उसमें टेक्निकल डिफिकल्टी देखिए आती क्या है कि जो जातियां अगर गुजरात में पटेल जाति, उदाहरण आपको दे रहा हूं, वो OBC नहीं, वो फॉरवर्ड है, बिहार अब बाकी जगह वो बैकवर्ड है, तो इस तरह की बहुत सारी जातियां हैं, तो ये तो स्टेट ही काउंट कर सकता है उसको। अब कोली समाज के लोग OBC में आते हैं गुजरात में, लेकिन इधर हम लोगों के यहाँ वो दलित में आते हैं। तो अभी जो सेंटर ने पास किया है, जिस पर सबकी सहमति हुई, और मैं मानता हूं कि अच्छा भी है कि बीच में इस प्रावधान को हटा दिया गया था कि कोई भी स्टेट किसको जाति OBC कैटेगरी में डालेगा, ये सेंटर को अधिकार था। उसको अभी मॉडिफाई करके जो बिल ला करके कर दिया कि स्टेट अपना करा सकता है। इसी के तहत देखिए यूपी में अभी किया गया, कुछ जातियों को OBC में डाला गया, तो अब स्टेट कर सकता है। और जहां तक मामला है मांग हो रही है, तो देखिए मैं मानता हूं कि अगर चारों तरफ से मांग हो रही है और नेताओं के द्वारा हो रही है, तो मानिए कि पब्लिक के द्वारा हो रही है। भाजपा भी मांग कर रही थी, पहले भी कर रही थी, कांग्रेस भी कर रही थी, आज कुछ लोग चुप है, नहीं आज कुछ लोग चुप है, भाजपा उसको नकार नहीं रही है, ध्यान दीजिएगा, क्योंकि 2010 में मांग की थी भाजपा, तो नकार भी नहीं रही है।
लेकिन आज कहाँ भाजपा सरकार क्यों नहीं तैयार?
और भाजपा को भी यह समझ में है, कांग्रेस को भी समझ में है कि अभी जो एक रोहिंग्या कमीशन बना है, तो उसने दिया कि 2700 जो जातियां हैं OBC, और सत्ताईस परसेंट रिजर्वेशन मिल रहा है, उसके फायदे तो सिर्फ सौ जातियों को मिल रहा है। तो अगर सही ढंग से मैं आपके साथ एक चीज जोड़ना चाहता हूं, जातीय सर्वेक्षण हो तो इसमें इकोनॉमिक आधार पर भी हो। देखिए अभी भाजपा सरकार में ही प्रधानमंत्री जी ने क्या किया, पिछली बार 10 परसेंट इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास को रिजर्वेशन दिया कि नहीं दिया, अपर कास्ट में ही। तो इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास में हर जगह रिजर्वेशन, इसका प्रावधान होना चाहिए। नहीं तो आप देख रहे हैं यहाँ भी बिहार में आप देखिए ना, उसका मलाई दो चार जातियों में तो बढ़ जाती है, नीचे वाले का तो हाल वही होता है। अगर देश को सशक्त बनाना है तो कमजोर लोगों को ऊपर लाना पड़ेगा। तो मैं मांग को गलत नहीं मान रहा हूं, सब मांग कर रहे हैं तो वो प्रावधान करके हो, उसमें टाइम लगेगा। लेकिन एक चीज एक चीज हो गया इसमें कि अब जैसे कर्नाटक सरकार ने कराया जातीय सर्वेक्षण, तो पता चल गया, वो रिपोर्ट केंद्र को भेज सकते हैं, बिहार भी करा सकता है, तो ये तो मालूम है।
लेकिन सरकार करा सकती है।
और देखिए मुझे नहीं लगता है कि इसमें बहुत हो हल्ला की जरूरत है। आप ध्यान दीजिए, हर पार्टी कहती है, लेकिन हर पार्टी वही काम करती है। जब चुनाव आएगा तो कहाँ किस जाति की संख्या है, हर पार्टी के पास ये रिकॉर्ड है और उसी के आधार पर टिकट दिया जाता है। तो इसमें आश्चर्य कहाँ होना चाहिए? जो सच्चाई है, शादी करने के लिए जात के पास जाते हैं, चुनाव लड़ने के पास उस जात के नेता को ज्वाइन कराएंगे क्योंकि उसका परसेंटेज ज्यादा है। उस कॉम्बिनेशन को देखेंगे कि दो पार्टियों का तालमेल कैसे होता है, उस पार्टी के पास इस जाति का वोट है।
जाति का
तो ये बेकार का हल्ला हो हल्ला है, मैं मानता हूं कि, और कोई इसमें नोक कह ही नहीं सकता है।
ये राजनीतिक दल जो है, जो पार्ट, जो टिकट बांटती है, वो एक आधार माना जा रहा जाता है उन्नीस सौ इकतीस के जनगणना को, जो जातीय जनगणना भी हुई थी उसमें। तो आज भी आपको लगता है कमोबेश वो मतलब नियर अबाउट तो होगा ही।
देखिए, जो जनगणना जातीय आधार पर 1931 में हो गई थी, मैं आपको बता रहा हूं, उस समय आसान भी था, पॉपुलेशन भी आपकी कम थी। खैर आजकल तो टेक्नोलॉजी का युग आया, वो आजकल तो आप नहीं भी कराएं तो आजकल जो हाँ हाँ बिल्कुल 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 मैं मैं बता रहा हूँ, तो वो हुआ, तो उसके आधार पर अगर माने वो सही है, उसके लिए तो बुक प्रकाशित हुई है।
नहीं, मेरे कहने का मतलब संख्या का जो आकलन जो आप लोग करते हैं,
तो मान लीजिए उसमें किसी की संख्या 10 परसेंट है, तो आज वो 50 परसेंट तो नहीं हुई होगी, बढ़ती है तो सबकी बढ़ेगी, घटे कुछ की घटेगी, तो एक दो परसेंट का ही तो डिफरेंस होगा, हमें नहीं लगता है कि उसमें। लेकिन नियत ये होनी चाहिए कि उसको भी आधार माने, तो जो दलित वर्ग में हो, फॉरवर्ड हो, OBC हो, जो रियल में पिछड़े हैं इकोनॉमिकली, उनका उत्थान कैसे हो, ये सबको सोचना पड़ेगा। सर्वेक्षण तो है, कर्नाटक ने सर्वेक्षण करा ली तो उसको पता नहीं चल गया, बिहार भी करा सकता है, यूपी भी करा सकता है, लेकिन आप देखिएगा उस सर्वेक्षण में भी वही आया है रिजल्ट जो 1931 में था, कमोबेश थोड़ा बहुत अंतर पड़ा है।
हालांकि दलितों और आदिवासियों का की गणना तो हर जनसंख्या के दौरान होती है।
देखिए ये क्या हुआ, जब संविधान बना तो प्रावधान लाया गया। क्यों क्यों ये प्रावधान लाया, आपको मालूम होना चाहिए कि उस समय से भी OBC को तो पार्लियामेंट में रिजर्वेशन नहीं है। देखिए, लेकिन दलित को और आदिवासी को वो स्पेशल प्रोविजन किया गया कि एक तो मानते हैं ना कि वेगाबॉन्ड की जिंदगी आदिवासी भी जी रहे थे, तो देश आजाद हुआ तो ये माना गया कि उनको भी मेन स्ट्रीम में लाना है।
आदिवासी
तो सबसे पहले तो हमारे संविधान में निर्माताओं ने बहुत अच्छा काम किया अंबेडकर अंबेडकर जी के और राजेंद्र प्रसाद के नेतृत्व में कि उन लोगों के लिए पार्लियामेंट में प्रावधान कर दिया और पूरे सर्विस में कर दिया। लेकिन मैं अभी आज भी मानता हूं कि पार्लियामेंट में मिल जाता है, यहां भी क्षमता है, कुछ लोग वो मलाई को खा रहे हैं, नीचे वाले गांव वाले नहीं आ रहे हैं, नहीं दलित में भी।
OBC में, दलित में भी।
इसीलिए उनके एजुकेशन पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है, उनके पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान देने उनकी।
अच्छा अच्छा चौरसिया जी, कहा यह जाता है कि आ, मतलब जन ये जातीय जनगणना कराने के बाद आ, जो योजनाओं का लाभ जो है वो अच्छी तरीके से पहुंचेगा, क्या इसको आप सही मानते हैं? क्योंकि अब तक जो योजना क्या बनी है बिना जातीय जनगणना के वो लोगों तक नहीं पहुंची है।
देखिए, नियत सही है तो वो तो अभी भी पहुंच सकता है। उस समय भी नियत खराब है तो आपको मालूम ही हो गया कि वो इस जाति का है, आपको नियत देने के नहीं तो कहाँ दीजिएगा। अभी यहाँ के लोगों को मालूम नहीं है, टिकट के समय मालूम हो जाता है कि इस जाति का है, उसको टिकट दो, हमको जीतना है। अभी उनको नहीं मालूम है कि उसके उत्थान के लिए भी कुछ करना है। ये, ये तो इसको हम डबल स्टैंडर्ड मानते हैं। हर सरकार को, हर स्टेट गवर्नमेंट को मालूम है कि किसकी एक सर्वेक्षण करने वाला चुनाव चुनाव का कोई पॉलिटिकल पार्टी हायर कर लेती है, वो पूरे जाति का लिस्ट लेकर के पॉलिटिकल पार्टी के पास रख देगा। हर पॉलिटिकल पार्टी के पास, मैं आपको बता रहा हूं, मैं भी चुनाव लड़ता हूं, पूरा कंस्टिट्यूएंसी वाइज, जात वाइज लिस्ट है। तो इसमें छुपाना क्यों है? मुझे ये नहीं लगता, इस सच को क्यों छुपा रहे हो आप? रोज वही काम कर रहे हैं। ये नहीं कि बिहार में है सर, आप गुजरात भी चले जाए, महाराष्ट्र भी चले जाए, तमिलनाडु भी चले जाए, ये क्यों मांग हो रही है? वहां भी उसी आधार पर दिया जाता है। ये मराठा है तो मराठा में जातियों में क्या बाइफर्केशन है, वहां कौन जीतेगा उसको टिकट देना है। गुजरात में चले जाइए, तमिलनाडु में चले जाइए, वहां भी देखिए पार्टियां जो बनी है, कुछ OBC के नाम पर पार्टियां बनी है, कुछ जनरल पार्टियां बनी है। तो ये इस सच्चाई को सब एक्सेप्ट करते हैं। दिक्कत इतनी ही है कि धमाकेदार तरीके से एक बार कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट हो जाए तो दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और नीचे बैठे, मैं ये नहीं मानता हूं कि इसमें खाली OBC को फायदा होगा, इसमें चाहे अगड़ी जाति हो, पिछड़ी जाति हो, दलित भी हो, सबका वो जब इकोनॉमिक कराएगा, सबका निकल करके सामने आएगा तो सरकारों को भी सहूलियत होगी।
मतलब आपका कहना है कि इसमें आर्थिक रूप जोड़ जोड़ना चाहिए,
आर्थिक भी जोड़े, क्यों और क्यों आर्थिक, उसके साथ साथ आर्थिक जोड़े, हमें नहीं कह रहे कि सिर्फ आर्थिक जोड़े, उसमें फायदा ये होगा तब सरकार को और लोगों को पता चलेगा कि कहाँ के लोग कितने पिछड़े हैं और उस पिछड़ेपन को कैसे दूर करें, उसके लिए स्पेशल योजना कैसे बनाए, स्पेशल पैकेज।
उसके साथ साथ
जैसे एक उदाहरण आपको दे रहा हूं, एक उज्ज्वला योजना की कल्पना प्रधानमंत्री जी ने की, क्यों की? सबसे ज्यादा इससे पीड़ित कौन थी? आपके यहाँ भी कौन थी? जंगलों में कौन थी? महिलाएं थी। जो हम हम भी गांव से आते हैं सर, गोईठा पर तो खाना बनाते थे हम लोग, यहाँ आज भी गोईठा पर खाना बनता है और बनता था, लेकिन अब हो गया है कि जब मिलने से महिलाओं को दिक्कत नहीं हुई और पहले तो मुफ्त में मिला, अब खरीदना पड़ रहा है, तो एक बार मिल जाता है तो लोग अभ्यस्त हो जाते हैं, तो अपना काम चला लेते हैं। तो इस तरह की योजनाओं की जरूरत है इस देश में।
लेकिन इस जातीय जनगणना की वजह से तो एक चीज तो हुआ ना, कम से कम नीतीश कुमार, तेजस्वी, ये तमाम विरोधी लोग एक साथ मिलने जा रहे हैं प्रधानमंत्री से।
तो आप क्या समझ आप क्या समझ रहे हैं कि सब अलग अलग है?
क्या आप देखते हैं राजनीति?
नेता विधानसभा में अलग बोलते हैं, चुनाव में अलग बोलते हैं, मिल के सिस्टम पर तो बात करेंगे, ये तो पॉजिटिव चीज मानता हूं मैं।
हम्म, अच्छी बात है।
देखिए ये बहुत अच्छी बात है। आप देखिए पहले के नेताओं का, जैसे श्री बाबू के जमाने में हम चले जाएं तो श्री बाबू सीएम रहते थे।
नहीं नहीं, हमारे कहने कि राजनीति कोई अलग तो नहीं होगी।
कोई बता रहा हूं, आप देखिए जब क्राइसिस आता था देश पर तो यही नरसिंह राव की सरकार ने अटल बिहारी वाजपेयी को भेजा था यूएनओ में। उतना ही नहीं कि नरसिंह राजीव गांधी जी को जो डेलीगेशन लीड करके जाना था अमेरिका, उसमें अटल बिहारी वाजपेयी लीड करके गए थे। तो ये तो देश के लिए और समाज के लिए सभी नेता को मिलकर काम करना चाहिए।
बिल्कुल,
हाँ, नेताओं में इतनी दूरी नहीं होनी चाहिए। कहते हैं ना, दुश्मनी करो जम के करो, मगर एक गुंजाइश रहे कि जब कभी दोस्त बन जाए।
लेकिन सभी मुद्दे पे होना चाहिए ना, एक ही मुद्दे पे नहीं होना चाहिए।
नहीं, सभी मुद्दे पर होना चाहिए, विकास के विकास के मुद्दे पर होना चाहिए।
ये तो एक ही मुद्दा है ना। <laughs> एक विकास
क्योंकि देखिए यहाँ है क्या, एक चीज से देश तो परेशान है, आप माने या ना माने, इसीलिए सहमति नहीं बन पाती है। पार्टी किसी की भी हो, सरकार किसी भी हो, करप्शन से देश परेशान है। कोई नहीं कह रहा है कि नल जल योजना खराब है, विरोध किसका हुआ? उसमें करप्शन ज्यादा हुआ।
ज्यादा हो।
यही नल जल योजना केंद्र सरकार ने चालू शुरू किया, बड़ी बड़ी कंपनियां कर रही हैं और बहुत अच्छा चल रहा है। यहां भी हुआ, अच्छा चला। ऐसा नहीं है कि दो टैंक फट गए तो खराब है, हमारे गांव में भी इसे पानी मिल रहा है साहब। लेकिन जो करप्शन,
नहीं तो अभी तो सर्वेक्षण आया है राष्ट्रीय स्तर पर, बिहार काम शुरू कर।
बिहार एक नंबर क्यों हुआ? क्योंकि पहले काम शुरू कर दिए। उसमें दिक्कत इतनी है कि अगर काम में करप्शन कम होगा, उस पर होगा, तो उसकी लाइफ ज्यादा होगी। कोई ये चीज रोज नहीं बनती है। बिल्डिंग जैसे पुरानी बनी है तो सौ साल चल रही है। अब ऐसा नहीं कि पानी सप्लाई चार दिन में, तो मामला यहां है। ऑपोजिशन भी जो विरोध करता है वो योजना पर नहीं करता है, करप्शन पर करता है।
आप खुद OBC से आते हैं, आपको लगता है कि इस जातीय जनगणना से आपको लाभ होगा? आप मतलब आप अपने आपने क्या सोचते हैं आप?
देखिए देखिए मैं मानता हूं कि मैं OBC से आता हूं, उस समय भी रिजर्वेशन था, लेकिन मैं पढ़ने में चूंकि गांव से ही मैं वहां टॉपर था, यहां था, तो मैंने अपने परिवार में मैं बोला कि मैं पढ़ लिया तो मैं तुम लोगों को पढ़ाता हूं, भाई को कोई अप्लाई नहीं करेगा। उसका रीजन क्या था कि मैं जिस गांव से आता हूं उस गांव में वो लोग भी थे जो कम पढ़े लिखे थे, गरीब थे, हमारे जैसे गरीब वो भी थे, हम भी किसान, गरीब किसान के बेटा, लेकिन चूंकि हम पढ़ लिए और मुझे उसकी जरूरत नहीं पड़ी तो हमने कहीं अप्लाई नहीं किया, हम किसी का हकमारी नहीं करने गए। हम सोचे कि ये उसको मिले तो अच्छा है। इसीलिए मैं आपको कह रहा हूं कि जो मेरिट लिस्ट में आ जाए उसको तो आउट कर दो।
आउट कर तो तो ऐसे भी आ ही जाता है, जनरल कैटेगरी में आ जाता है,
हाँ हाँ। तो और और जो रियल में जिसको अब गांव में पढ़ नहीं पाता उसको वो सहूलियतें नहीं मिल रही है। अब मैं एक उदाहरण आपको बताऊं, एक आईएएस बन गया, चाहे OBC रिजर्वेशन से बना, दलित रिजर्वेशन से बना हो, तो उसका मोरल राइट है, आईएएस बन गया, इंजीनियर बन गया, कि अपने बेटे को अच्छे जगह पढ़ाता भी है, पढ़ाए, उसको उधर डेवलप करे। अब वो रिजर्वेशन के लिए अप्लाई करे तो मुझे कष्ट होता है, मैं आपको बताऊं, फिर नीचे वाले को कहां मिलेगा?
लेकिन ऐसा होता है, लेकिन ऐसा होता है।
ऐसा ही होता है। इसीलिए मैं आपको कहना कि रिजर्वेशन के फायदे कुछ लोगों को मिल रहा है, सभी लोगों को नहीं मिल रहा है।
प्रधानमंत्री क्या कहेंगे मिलने के बाद, आप कराइए।
नहीं नहीं, प्रधानमंत्री जी ने तो कर ही दिया जो करना था कि भाई जो आप मांग कर रहे थे, मराठा वाले भी मांग कर रहे थे कि हमें ये अधिकार नहीं दिया जा रहा है कि पहले जो हम कर लेते थे कि इसी जिसको कर्पूरी ठाकुर जी के समय डाले थे ना, इस जाति को OBC में डाल दो, उसमें डाल दो, तब से चल रहा है, तो इसके चैंपियन भी बने और सही किया। लेकिन बीच में इसको रोक दिया गया था, प्रधानमंत्री ने खोल दिया कि ठीक है, ये मेरा काम नहीं है, केंद्र का काम नहीं है कि स्टेट में कौन पिछड़ा है उसके उत्थान के लिए आप योजना बनाएं। तो ये तो अच्छी बात उन्होंने कर दी कि आप सर्वे कर लो, आप सर्वेक्षण कर लो, उसके लिए योजना बनाओ और आप हमें लिख के भेजो, आपको अधिकार दे दिया। ये तो बहुत अच्छी बात हो गई।
चलिए, तो केंद्र ने तो सर्वेक्षण करने का अधिकार पहले ही दे दिया है राज्य सरकारों को। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार प्रधानमंत्री से मिलने जा रहे हैं जातीय जनगणना को लेकर। जैसा कि रामेश्वर चौरसिया कह रहे हैं कि अब जातीय जनगणना कराने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आर्थिक आधार भी उसमें जोड़ा जाना चाहिए। चौरसिया जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।